तो ये मूवी है एक ऐसी फंगस के ऊपर जो कि रियल लाइफ में भी एग्जिस्ट करती है। तो आपको ये मूवी देखने में काफी मजा आएगा, तो एंड तक मूवी को जरूर देखना। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की स्टार्टिंग होती है एक gas station को दिखाते हुए जो कि जंगलों के बीचों बीच बसा हुआ था। वहां पर एक वर्कर ब्लेक चेयर पर बैठकर चिप्स खा रहा होता है कि तभी उसे पीछे से झाड़ियों से कुछ आवाज सुनाई देती है और फिर वो उस आवाज को सुनते हुए झाड़ियों के पीछे चला जाता है। तभी कोई अजीब सा जानवर जो कि मेरे ख्याल से एक जंगली गिलहरी थी वो उस पर अटैक कर देती है। लेकिन ये कोई आम गिलहरी नहीं थी बल्कि बहुत ही भयानक थी। लेकिन ऐसा क्यों है इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। अब सीन शिफ्ट होता है और जंगल में हमें एक कपल को दिखाया जाता है जहां पर लड़की का नाम पॉली होता है और लड़के का नाम सेथ होता है। यहाँ पर वो कैंपिंग करने के लिए आए थे क्योंकि यहाँ पर आज उनकी एनिवर्सरी होती है। अब यहाँ पर सेथ को ये कैंपिंग वगैरह पसंद नहीं थी और वो किसी motel में जाना चाहता था, लेकिन वो पॉली की बात नहीं टाल सकता था, इसलिए वो यहाँ पर आ गया था। फिर जब वो कैंप लगा रहे होते हैं तो सेथ कुछ ज्यादा ही ताकत लगा देता है जिससे कि वो टेंट टूट जाता है, जिसके बाद में पॉली भी motel जाने के लिए मान जाती है। अब वहीं दूसरी तरफ जंगल में हम एक और कपल को देखते हैं जिसके अंदर लड़के का नाम डेनिस होता है जो कि जेल से भागा हुआ एक कैदी था और उसकी गर्लफ्रेंड का नाम लेसी होता है जो कि एक ड्रग एडिक्ट होती है। अब डेनिस और लेसी की चुराई हुई गाड़ी जो थी वो खराब हो जाती है, जिसके चलते वो उस गाड़ी को वहीं रोड साइड पर डंप कर देते हैं। इधर गाड़ी से जाते हुए पॉली और सेथ को लेसी दिखाई देती है जो कि उनसे लिफ्ट मांग रही होती है। वो गाड़ी रोककर सोचने लगते हैं कि क्या किसी अनजान लड़की को लिफ्ट देना सही होगा, लेकिन तभी डेनिस वहां पर आ जाता है और गन पॉइंट पर इन दोनों को धमकाने लगता है। जिसके बाद में डेनिस सेथ को ड्राइव करने के लिए कहता है, लेकिन सेथ ये बोलता है कि मुझे गाड़ी चलानी नहीं आती। ये सुनकर डेनिस पॉली को कार ड्राइव करने के लिए कहता है और इसी दौरान वो इन दोनों के फोन को गाड़ी से बाहर फेंक देता है ताकि ये दोनों बाहरी दुनिया से और पुलिस से कांटेक्ट ना कर पाएं। अब सीन थोड़ा आगे बढ़ता है, लेकिन तभी अचानक से ही उनकी कार की टायर के नीचे एक जानवर आ जाता है और इसके चलते गाड़ी का टायर फट जाता है। डेनिस अब सेथ को टायर बदलने के लिए कहता है, लेकिन सेथ ये बोलता है कि मुझे टायर चेंज करना भी नहीं आता। इसलिए अब डेनिस लेसी को सेथ के साथ जानवर को देखने के लिए भेजता है जिस पर इन्होंने अभी अभी कार चढ़ा दी थी। डेनिस खुद पॉली के साथ में अब टायर चेंज करने लगता है कि तभी उसके हाथ में एक नुकीली सी चीज चुभ जाती है जो कि उस टायर में लगी हुई थी। वहीं दूसरी तरफ लेसी और सेथ उस जानवर को देख रहे होते हैं जो कि बहुत ही बुरी तरह से कुचला जा चुका था। तभी नशे में धुत लेसी सेथ को गन दिखाकर ये कहती है कि वो उस जानवर की मदद करे, मतलब नशे में उसको इंसानों से ज्यादा जानवर के लिए हमदर्दी थी। खैर सेथ जैसे ही उस जानवर की तरफ हाथ बढ़ाता है तो वो जानवर हिलने लगता है और तभी उसकी बॉडी उठने लगती है। लेसी ये देखकर उस जानवर पर गोलियां बरसाने लगती है और भागकर कार में आकर बैठ जाती है, जिसके बाद में डेनिस पॉली को धमकाने लगता है और कार चलाने को बोलता है, लेकिन सेथ अभी तक वहां पर नहीं आया था और वो साफ साफ ड्राइव करने से मना कर देती है। अब कुछ ही देर के बाद में सेथ वहां पर आ जाता है, जिसके बाद ये सब आगे निकल जाते हैं और पीछे हम उसी टायर को देखते हैं जो कि पंक्चर हो गया था।
और उसके अंदर से कुछ नुकीले कांटे जैसी चीज बाहर आ रही थी। यहाँ पर अब गाड़ी के अंदर लेसी काफी घबराई हुई थी तो उसका boyfriend ये पूछता है कि आखिर तुम इतनी डरी हुई क्यों हो। लेसी अब डेनिस को बताती है कि जिस जानवर को हमने पीछे कुचल दिया था वो काफी अजीब था और उसने आज तक ऐसे किसी जानवर को नहीं देखा है और जब वो उनके पास में गए थे तो वो उन पर ही हमला करने लगा था। लुक्स लाइक कि वो खुद को रिकवर कर रहा था। यहाँ पर डेनिस ये सोचता है कि लेसी ने बहुत टाइम से ड्रग नहीं लिया है तो हो सकता है कि वो नशे की वजह से ऐसा कर रही होगी। तभी अब डेनिस पॉली को गाड़ी काफी तेज चलाने के लिए बोलता है, जिसका भी एक रीजन है जिसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। लेकिन तभी तेज गाड़ी चलाने के चक्कर में इनकी गाड़ी का इंजन इतना गर्म हो जाता है कि वो खराब हो जाती है और कोइंसिडेंटली वो उसी gas station के पास में आकर खराब होती है जिसको हमने मूवी की स्टार्टिंग में देखा था, जहां पर ब्लेक के ऊपर किसी जंगली गिलहरी ने वार कर दिया था, जो कि दिखने में बिल्कुल उसी जानवर जैसी थी जो कि इनके टायर के नीचे आकर कुचल गया था। अब या तो वो सेम जानवर था या फिर सेम ब्रीड का था। खैर गाड़ी से नीचे उतरने के बाद में डेनिस और लेसी के बीच में झगड़ा हो जाता है क्योंकि डेनिस उसकी बात पर यकीन नहीं कर रहा था, इसलिए लेसी गाड़ी से उतरकर वॉशरूम की ओर जाने लगती है और इधर डेनिस सेथ को कहता है कि तुम गाड़ी के अंदर गैस भर लो और ये मत कहना कि तुमको गैस भरना भी नहीं आता। लेकिन सेथ ये कहता है कि नहीं, ये काम तो वो कर लेगा। खैर वो खुद अब पॉली के साथ में शॉप के अंदर जाता है जहां पर अंदर कोई भी नहीं होता और डेनिस वहां पर आसपास की चीजों को खोलकर खाने लगता है। लेकिन तभी पॉली वहां पर एक लैंडलाइन फोन को देखती है और वहीं दूसरी तरफ सेथ कार के अंदर गैस भरता है और वहां पर कार को साफ करने लगता है। तभी लेसी वॉशरूम का गेट खोलने की कोशिश करती है जो कि अंदर से लॉक होता है और वो काफी जोर जोर से दरवाजे को खोलने की कोशिश करती है और किसी तरह से वो दरवाजा खुल जाता है। लेकिन जैसे ही वो अंदर देखती है तो अंदर एक आदमी होता है जो कि बहुत ही बुरी तरह से पड़ा हुआ था। वो बहुत ही ज्यादा जख्मी था, उसकी बॉडी से कुछ नुकीली चीजें बाहर निकल रही थी। दरअसल ये कोई और नहीं बल्कि ब्लेक था जो कि मूवी की स्टार्टिंग में दिखाया गया था, जिस पर उस गिलहरी ने हमला कर दिया था। और ये जो चीज है ना, ये कोई काइंड ऑफ फंगस है जिसको मूवी के अंदर स्प्लिंटर कहा गया है। अब इसके बाद में लेसी वहां से भागकर डेनिस के पास में आती है और लेसी डेनिस को बताती है कि वॉशरूम के अंदर बहुत ही अजीब सा इंसान है, जिस पर डेनिस फिर से उसकी बात को नहीं मानता। तभी डेनिस लेसी को कहता है कि वो शॉप के अंदर जाए और कुछ खा पी ले, लेकिन तभी वो स्प्लिंटर वाला आदमी लेसी की तरफ आता है और लेसी का पैर पकड़ लेता है और डेनिस लेसी की हेल्प करने के लिए कोशिश करता है पर वो उसे नहीं बचा पाता, जिस वजह से लेसी की यहीं पर मौत हो जाती है। जिसके बाद में डेनिस समझ जाता है कि लेसी जो भी कह रही थी दरअसल वो बिल्कुल सच था। तभी वो स्प्लिंटर वाला आदमी यानी कि ब्लेक सेथ की तरफ बढ़ने लगता है, लेकिन जैसे तैसे करके सेथ और डेनिस भागकर शॉप के अंदर चले जाते हैं। वहां पर पॉली मौजूद थी और वो लैंडलाइन फोन से पुलिस को कॉल करने की कोशिश करती है, लेकिन डेनिस गुस्से में आकर उस फोन को तोड़ देता है। उसको ये डर था कि अगर पुलिस यहाँ पर आएगी तो वो उसको भी पकड़ लेगी क्योंकि वो जेल से भागा हुआ एक कैदी था। मगर पॉली उसे काफी समझाती है लेकिन वो उसकी बात नहीं मानता।
वो ये भी कहती है कि अगर उन्होंने पुलिस को कॉल नहीं किया तो वो स्प्लिंटर या फिर जो भी चीज़ है वो उनको मार डालेगी। लेकिन डेनिस उनकी बात पर यकीन नहीं करता, जिसके बाद में वो शॉप के काउंटर के पास में जाता है और वहाँ पर रखा हुआ सारा पैसा अपनी जेब में भर लेता है। लेकिन तभी उसे वहाँ पर एक कैमरा दिखाई देता है और वो जाकर कैमरा में कैद असली फुटेज को डिलीट करने लगता है। लेकिन तभी उसको दिखाई देता है कि लेसी मरी नहीं थी, उसकी बॉडी हिल रही थी और उसको ऐसा लगता है कि लेसी अभी भी ज़िंदा है और वो लेसी से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था। अब डेनिस लेसी को बचाने के लिए दरवाज़ा खोलकर बाहर जा ही रहा होता है कि तभी सेथ ये कहता है कि अगर गाड़ी पर पड़ा हुआ स्प्लिंटर थोड़ा सा भी मूव हुआ तो वो उसको इन्फॉर्म कर देंगे और अगर इस दौरान उसको कुछ भी हुआ तो वो फ़ौरन ही गेट को बंद कर लेंगे, यानी कि वो उसको अंदर नहीं आने देंगे। इस पर डेनिस भी मान जाता है और वो बाहर जाकर लेसी को खींचकर अंदर की तरफ़ लाने लगता है, लेकिन तभी लेसी उसके पैर को पकड़ लेती है और स्प्लिंटर में कन्वर्ट होने लगती है। वो उस पर हमला करती है, जिसके बाद में सेथ फ़ौरन ही डेनिस को अंदर खींच लेता है और गेट को बंद कर देता है। लेकिन तभी एक चीज़ होती है कि डेनिस के अंदर आने के साथ साथ लेसी का एक हाथ कटकर अंदर आ जाता है और वो हाथ अभी भी हिल रहा था और चल रहा था। ये देखकर वहाँ के मौजूद तीनों लोग ही शॉक्ड हो जाते हैं और फिर तभी सेथ उस हाथ को कुचल देता है, जिससे कि एक काले रंग का अजीब सा लिक्विड निकल रहा था जो कि स्प्लिंटर बना रहा था। और यहाँ पर सेथ ये बताता है कि ये जो भी चीज़ है वो एक तरह की फंगस है, यानी कि सेथ को यहाँ पर साइंस के बारे में काफ़ी नॉलेज थी। वो ये अनुमान लगाता है कि ये जो भी चीज़ है, ये फंगस वगैरह ये खून को पीकर ज़िंदा रहती है। और तभी उन्हें गेट की ओर से एक आवाज़ आने लगती है, जिसके चलते वो तीनों गेट के पास में जाकर देखते हैं कि लेसी का जो स्प्लिंटर वाला रूप था, वो अपने सर से डोर को तोड़ने की कोशिश कर रहा था। डेनिस अब लेसी को इस हालत में देखकर काफ़ी इमोशनल हो जाता है और सेथ उसको समझाता है कि अब वो उसकी गर्लफ्रेंड लेसी नहीं रही है, बल्कि उस फंगस ने उसको पूरी तरह से इन्फेक्ट कर दिया है। जिसके बाद में वो लोग शॉप के एक कमरे में जाते हैं और वो सोचते हैं कि पीछे के दरवाजे से वो भाग जाएँगे। अब जैसे तैसे करके वो उस डोर को तो खोज लेते हैं, लेकिन वो ये नोटिस करते हैं कि वहाँ बाहर की तरफ़ वहाँ एक और गेट लगा हुआ था, जो कि बाहर से लॉक्ड था। तभी उन्हें एहसास होने लगता है कि लेसी ऊपर छत से होते हुए पीछे की डोर की तरफ़ आ रही है। तभी तुरंत वो लोग गेट को फिर से बंद कर देते हैं और फिर वहाँ अचानक एक लेडी पुलिस ऑफिसर आ जाती है और इनको चोर समझकर इनके ऊपर गन पॉइंट कर देती है। वो पुलिस ऑफिसर इन्हें बाहर आने के लिए कहती है, लेकिन ये लोग चिल्ला चिल्ला कर कहते रहते हैं कि बाहर खतरा है और आप भी यहाँ से चले जाइए। अब इन सबके बीच में कॉन्वर्सेशन हो ही रही होती है कि तभी लेसी उस ऑफिसर को ऊपर की तरफ़ खींच लेती है और दो टुकड़ों में बांट देती है, जो कि काफ़ी ग्रूसम था, जिसको देखकर पॉली रोने लगती है। अब तभी हम देखते हैं कि डेनिस की हाथ की एक उंगली के अंदर कुछ स्प्लिंटर जैसा ही था और उसकी वजह से उसके हाथ में इन्फेक्शन होना शुरू हो गया था। लेकिन अब आप ये सोचेंगे कि ये सब कब हुआ था। तो जब डेनिस टायर बदल रहा था तो उसकी उंगली पर कुछ चुभ गया था और वो कुछ और नहीं बल्कि यही स्प्लिंटर था। लेकिन ये बात वो किसी को भी पता लगने नहीं देता।
और बात करें उन जानवरों के बारे में तो वो भी इसी फंगस यानी कि स्प्लिंटर से इन्फेक्टेड थे और इसलिए ही वो इतने ज्यादा भयानक दिख रहे थे। मेरे ख्याल से ये दोनों जानवर डॉग और गिलहरी थे। लाइक स्टार्टिंग में जिसने ब्लेक के ऊपर हमला किया था वो तो हंड्रेड परसेंट गिलहरी थी। अब तभी सेथ एक प्लान बनाता है कि अगर किसी तरह बाहर खड़ी हुई गाड़ी को आग लगा दी जाए तो पुलिस वहां पर जरूर आएगी। उसका ये प्लान पॉली को काफी अच्छा लगता है और डेनिस पीछे के दरवाजे से पेट्रोल को बाहर बहाने लगता है। लेकिन तभी सेथ ये सोचता है कि अगर गलती से भी gas station में आग लगी तो वो सब बेमतलब ही मर जाएंगे। तभी सेथ एक चीज नोटिस करता है कि बाहर पुलिस ऑफिसर का रेडियो था जो कि आवाज कर रहा था और अभी भी चल रहा था। अब वो उस रेडियो को खींचने के लिए तारों को जोड़ते हैं और बाहर की तरफ धकेल देते हैं, लेकिन तभी लेसी वहां पर आ जाती है और सेथ उस तार को जोर से खींचने लगता है, जिसके चलते लेसी का एक हाथ पूरा टूट कर अंदर आ जाता है और वो उन पर अटैक करने लगता है, जहां पर वो लोग भागकर फ्रिज वाले एरिया में चले जाते हैं और वहीं पर छुपे रहते हैं। अब तभी वो एक चीज नोटिस करते हैं कि वो हाथ अब उन पर हमला नहीं कर रहा है, लेकिन तभी डेनिस का हाथ अपने आप ही मूव करने लगता है क्योंकि इन्फेक्शन बहुत ही ज्यादा फैल गया था। अब वो जो हाथ होता है वो डेनिस के शोल्डर से अपने आप ही डिसलोकेट होने लगता है और 360 डिग्री में मूव करने लगता है। इससे डेनिस को काफी दर्द होने लगता है और वो चीखने लगता है। इसलिए वो अपने ही हाथ को एक छोटे से नाइफ से काटने का फैसला करता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता। इसलिए सेथ उसको बचाने के लिए उसके हाथ को तोड़ देता है और अलग कर देता है। लेकिन इस बार ये नोटिस करते हैं कि डेनिस का जो इन्फेक्टेड हाथ था ना, वो इन पर अटैक नहीं करता। तो यहाँ पर इस स्प्लिंटर यानी कि इस फंगस की एक और चीज पता चलती है, यानी कि एक और प्रॉपर्टी कि ये गर्म चीजों की ही तरफ अट्रैक्ट होते हैं और ठंड वाली जगह में ज्यादा नहीं जाते। ये लोग फ्रिज रूम के अंदर थे, जिसके चलते डेनिस का कटा हुआ हाथ इन पर अटैक नहीं कर रहा था। जिसके बाद में सेथ एक प्लान बनाता है और अपने नॉलेज के चलते अपनी बॉडी के टेम्परेचर को काफी नीचे कर लेता है और ऐसा करके वो पुलिस की गाड़ी की तरफ जाने लगता है ताकि वो हेल्प मंगवा सके। वहीं दूसरी तरफ पॉली अब पीछे के गेट से बाहर की ओर एक चिंगारी जलाकर फेंकती है, जिससे कि स्प्लिंटर चिंगारी की तरफ चला जाता है, जो कि बेसिकली पटाखे होते हैं। इधर सेथ को ठंड लगने की वजह से वो काफी कांप रहा था, जिससे कि जो बर्फ उसने ली हुई थी उसके हाथों से छूट जाती है और इसी वजह से उसका बॉडी टेम्परेचर फिर से नॉर्मल होने लगता है। लेकिन सेथ किसी तरह से कार में बैठ जाता है, लेकिन स्प्लिंटर उसकी तरफ आने लगता है क्योंकि उसकी बॉडी नॉर्मल टेम्परेचर में आ गई थी। अब तभी पॉली स्प्लिंटर को देख लेती है और चिल्लाकर सेथ को इन्फॉर्म कर देती है, जिससे कि सेथ बच जाता है और दरवाजे को लॉक कर लेता है। अब तभी डेनिस फायर क्रैकर अपने हाथ में लेकर बाहर आ जाता है और उनके ऊपर फेंकता है, जिसके कारण स्प्लिंटर उसकी तरफ चले जाते हैं। तभी स्प्लिंटर स्टोर के अंदर जाकर इन दोनों पर हमला कर देता है और इधर सेथ पुलिस की कार से गन लेकर स्प्लिंटर को मारने आता है। इसी बीच वो कटा हुआ हाथ इन पर हमला कर देता है, जिसके बाद में डेनिस सेथ से गन ले लेता है और उन दोनों को ही स्टोर से बाहर जाने के लिए कहता है। अब वो अपनी जान की परवाह किए बगैर ही स्प्लिंटर को शूट करने लगता है कि तभी डेनिस की गन की बुलेट खत्म हो जाती है, जिसकी वजह से स्प्लिंटर उसके ऊपर अटैक करने लगता है। डेनिस अब काफी बुरी तरह से घायल हो गया था। तभी हम एक चीज नोटिस करते हैं कि डेनिस सैम और पॉली को एक बैंक अकाउंट की चाबी देता है और कहता है कि इस चाबी को वो उस आदमी की वाइफ को दे दें जिसके हस्बैंड को उसने मार दिया था।
और यही रीजन था कि वो जेल नहीं जाना चाहता था और इसलिए ही वो वहां से भागा था। जिसके बाद में वो उन दोनों को ही वहां से जाने के लिए बोलता है और फिर वो गैस टैंकर पर गोली चला देता है, जिसकी वजह से वहां पर काफी जोर का ब्लास्ट होता है और डेनिस के साथ वो जो स्प्लिंटर था वो भी आग में जलकर मारा जाता है। वहीं दूसरी तरफ हम पॉली और सैम को देखते हैं जो कि जख्मी थे और पैदल पैदल ही वहां से जा रहे थे। इनको ये लगता है कि ये स्प्लिंटर यहाँ पर जलकर मारा गया है, लेकिन ऐसा नहीं होता। तभी हमको एक और जानवर दिखाया जाता है जिसके अंदर वही स्प्लिंटर था, यानी कि वही फंगस थी। और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी स्प्लिंटर मूवी की कहानी। अब देखो बात करते हैं कि ये स्प्लिंटर फंगस जो थी वो किस चीज के ऊपर बेस्ड है, क्या रियल में ऐसी कोई चीज होती भी है? तो जी हाँ, ऐसी एक चीज होती है और यहाँ पर ये कॉर्डिसेप्स फंगस के ऊपर पार्शियली बेस्ड मूवी है। ये एक ऐसी फंगस होती है जो कि स्मॉल इंसेक्ट्स को ज़ॉम्बिफाइड कर देती है, जैसे कि एंट्स वगैरह को। और सबसे बड़ी बात की जो स्प्लिंटर थी ये मूवी के अंदर आई कहाँ से थी, तो डायरेक्टर के अकॉर्डिंग और फैंस थ्योरी के अकॉर्डिंग माना जाता है कि ये आउटर स्पेस से अर्थ पर आई है और इस थ्योरी को वाइडली एक्सेप्ट भी किया जाता है। और कई लोग ये मानते हैं कि आउटर स्पेस से कोई रेडिएशन धरती पर गिरा था, जिसकी वजह से ये जो कॉर्डिसेप्स वाली फंगस थी वो इवॉल्व हो गई थी और उसने इंसानों को और जानवरों को ज़ॉम्बिफाई करना शुरू कर दिया था, जो कि काफी ज्यादा डिफरेंट था, जिस वजह से ये मूवी काफी अच्छी भी चली थी। एंड मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो नॉलेज है आपको किसी और एक्सप्लेनेशन में कहीं भी नहीं मिली होगी, क्योंकि ये कुछ नया था और काफी हटके था। और मैं अपने चैनल के माध्यम से खाली आपको कहानी नैरेट करना नहीं चाहता, मैं आपको ढेर सारी नॉलेज भी प्रोवाइड करना चाहता हूं ताकि वो आपके फ्यूचर में काम भी आएगी। तो दोस्तों ये थी स्प्लिंटर मूवी की कहानी। उम्मीद करता हूं कि आपको ये पसंद आई होगी और पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट कर कर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।